a wave of frequency frequency आपको दे रखी है वेव का 500 थर्ज 500 थर्ज आपको फ्रिक्वेंसी दिया हुआ है ट्रेवल बिट्वीन एक्स वाई एंड ट्रेवल डिस्टेंस ऑफ 600 मीटर इन पूर सेकेंड बिट्वीन एक्स एंड वाई एक्स वाई के बीच का जो डिस्टेंस दिया गया है वो आपको दे रखा है 600 मीटर ठीक है 600 मीटर आपको दिया हुआ है और ये दे रखा है कितने टाइम में कवर कर रहा है 4 second के अंदर 4 second के अंदर ये इसको cover कर रहा है ठीक है between x y how many wavelength are travel in distance x y x y के अंदर कितनी wavelength travel करेगी सबसे पहले तो हम क्या करते हैं यहाँ पर wavelength निकाल लें कि wavelength कितना है फिर number of हम यहाँ पर wavelength प्राइंट करेंगे कि इस distance के अंदर यानि 600 meter के अंदर कितनी wavelength आए तो यहाँ पर हम सबसे पहले velocity निकाले velocity क्या होगा distance upon time x y upon t कितना आ गया 600 upon 4 कितना हो जाएगा 150 meter per second यह तो हमारे पास wavelength निकालना चाहें v is equal to हमारे पास क्या होता है n lambda n आपके पास frequency है ठीके तो हम यहाँ पर lambda निकाले तो क्या आएगा v by n क्यानि कि lambda is equal to v का value हमने 150 निकाला है और n का value आपको 500 दिया गया है यह lambda आगया हमारे पास क्यानि कि lambda की value this अब आपको बताना है number of wavelength in x y number of wavelength in x y x y के अंदर अंदर कितने है तो क्या करोगे आप x y by lambda x कितना था आपके पास x y के बीच का distance आपको कितना दीकों given है 600 600 given है और lambda अभी हमने find गिया है यहाँ पर 150 by 500 तो क्या जाएगा 150 by 500 150 से यह cancel हो जाएगा 4 time क्यो उपर जाएगा तो क्या जाएगा 4 into 500 जानी की क्या जाएगा 2000 तो कितने wavelength होंगे number of wavelength 2000 x y के अंदर option number d हमारे पास है तो कितने wavelength होंगे